हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Surabhi Solanki और आप देख रहे हैं मेरा चैनल डॉक्टर सुरभि की प्रेगनेंसी टिप्स। कई बार ऐसा होता है कि महिलाएं पहला प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं और वो पॉजिटिव आ जाता है, फिर जब उसको श्योर होने के लिए और रिपीट करके देखती हैं तो दूसरा टेस्ट नेगेटिव आ जाता है। अब ऐसे में बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है कि ऐसा क्यों हुआ कि पहला टेस्ट तो पॉजिटिव आ गया, फिर दूसरा नेगेटिव आ गया, अब इसको क्या माने, प्रेगनेंसी है कि नहीं है और ऐसा क्यों हुआ। तो यही बात आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इसके लिए हमें थोड़ा सा पहले समझना पड़ेगा कि आखिर जो आपका प्रेगनेंसी टेस्ट है जो आप करते हैं वो पॉजिटिव या नेगेटिव क्यों आता है। जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो आपकी बॉडी में एक हार्मोन होता है जिसको कि एचसीजी यानी कि ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन बोला जाता है। इसकी मात्रा तेज़ी से आपकी बॉडी में बढ़ने लग जाती है, तो ये आपके ब्लड में भी डिटेक्टेबल होता है और आपकी यूरिन में भी डिटेक्टेबल होता है। तो जो आप बाजार से प्रेगा न्यूज़ या और कोई इस टाइप की जो होम टेस्ट किट्स लाते हैं वो आपकी यूरिन में इसी हार्मोन की मात्रा को डिटेक्ट करके ये आपको बताती हैं कि आप प्रेग्नेंट हैं कि नहीं हैं। अब इसकी जो मात्रा होती है ये काफ़ी तेज़ी से बढ़ती है शुरुआती प्रेगनेंसी में, इवन आपके दो दिन में इसकी मात्रा दुगनी हो जाती है, इतनी तेज़ी से ये शुरुआती दौर में बढ़ती है। अब सवाल ये उठता है कि ऐसा क्यों होता है कि एक टेस्ट आपने लिया वो तो पॉजिटिव आ गया, फिर दूसरा आपने लिया वो नेगेटिव आ गया, ये किस कंडीशन में हो सकता है? देखिए, पहली चीज़ तो ये हो सकती है कि आ, टेस्ट का करने का तरीका। अगर आप बहुत ही शुरुआती दौर में प्रेगनेंसी टेस्ट कर रहे हैं, इसमें भी बड़ा एक आ, कई तरीके की बातें चलती हैं कि कब टेस्ट कर सकते हैं। कई जो प्रेगनेंसी टेस्ट किट्स होती हैं वो क्लेम करती हैं कि आप अपने मिस्ड पीरियड पर ही आ, वाले दिन ही टेस्ट करके देख सकते हैं, आपको सही रिजल्ट मिल जाएगा। आ, और लेकिन आपको कई लोग ये भी सलाह देते हैं कि आपका जब पीरियड मिस हो जाता है उसके एक हफ्ते के बाद आप टेस्ट करें। तो इन दोनों बातों में से क्या सही है क्या गलत है ये भी मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। ऐसा होता है कि जब आप बहुत अर्ली स्टेज में प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो कई महिलाएं आप में से कहेंगी कि हमारा पॉजिटिव आ गया था, हमने दो दिन बाद ही मिस्ड पीरियड के दो दिन बाद ही टेस्ट किया और पॉजिटिव आ गया, या मिस्ड पीरियड के दिन ही हमने टेस्ट कर लिया और पॉजिटिव आ गया। ये बात बिल्कुल सही है, आ, कई केसेस में ऐसा हो भी सकता है कि आपने इतनी जल्दी टेस्ट किया और वो पॉजिटिव आ गया, लेकिन कई केसेस में ऐसा हो सकता है कि आपने अगर इतनी जल्दी टेस्ट किया है तो प्रेगनेंसी हो तब भी टेस्ट आपका नेगेटिव आ जाए, तो ये भी संभव होता है। इसलिए कहा जाता है, ज़्यादातर लोग सलाह देते हैं और मैं भी अपने वीडियोस में आपको ये सलाह दे चुकी हूँ कि जो सही टाइम होता है प्रेगनेंसी टेस्ट करने का वो कब है, जब आपका एक्सपेक्टेड पीरियड की डेट है उस पर आपका पीरियड नहीं आया, उसके बाद एक हफ्ता वेट कर लीजिए, पीरियड आता है कि नहीं देख लीजिए। एक हफ्ते बाद तक भी अगर पीरियड नहीं आता है तब वो बेस्ट टाइम होता है प्रेगनेंसी टेस्ट करने का। उसमें अगर आप उस टाइम पे टेस्ट करते हैं तो आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, और क्योंकि उस टाइम तक जैसे एक हफ्ता पूरा निकल गया, उस टाइम तक जो एचसीजी हार्मोन होता है वो आपके ब्लड में, आपकी यूरिन में इतनी मात्रा में बढ़ चुका होता है कि आप जब भी टेस्ट करेंगे वो आपका पॉजिटिव ही आएगा अगर आप प्रेग्नेंट होंगी। जब भी टेस्ट करेंगे, यहाँ पे मैं समय की बात कर रही हूँ, जैसे कि मॉर्निंग में या आफ्टरनून में, दिन में या शाम को, कभी भी आप टेस्ट करेंगे तो आपको पॉजिटिव आएगा।
ऐसा इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि जनरली अगर आप बहुत अर्ली स्टेजेस में टेस्ट कर रहे हैं और आप दिन में करते हैं, जब क्योंकि जनरली दिन में हम काफ़ी पानी भी पी चुके होते हैं ऑलरेडी, तो हमारी जो यूरिन होती है वो डाइल्यूटेड रहती है। तो अगर ऑलरेडी आपके बहुत अर्ली स्टेजेस में आप टेस्ट कर रहे हैं, जिस वक्त की अभी तक एचसीजी हार्मोन आपका इतना बढ़ा नहीं है आपके यूरिन में, ऊपर से आपकी यूरिन भी डाइल्यूटेड है, आप दिन के टाइम पे टेस्ट कर रहे हो, तो फिर वो नेगेटिव आ जाएगा। तो इसीलिए आपको सलाह दी जाती है कि आप जब टेस्ट करते हैं, प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं, तो उसको अपने मॉर्निंग के फर्स्ट यूरिन का सैंपल लेके टेस्ट कीजिए। ये स्पेशली हेल्पफुल होता है अगर आप अर्ली स्टेजेस में टेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि जो मॉर्निंग का आपका पहला यूरिन होता है वो बिल्कुल कॉन्सेंट्रेटेड होता है, तो उसमें आपका एचसीजी हार्मोन की मात्रा अच्छे लेवल पे होती है, जिसको कि आसानी से आपकी जो टेस्ट किट है वो डिटेक्ट कर लेती है। इवन अगर आपने इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, एग्जाम्पल देके अगर मैं बताऊं कि अगर आपने अर्ली स्टेजेस में टेस्ट किया है, यानी कि अपने मिस्ड पीरियड के आसपास ही टेस्ट आपने कर लिया है, तो ऐसा हो सकता है कि मॉर्निंग का यूरिन आपने लिया और टेस्ट किया तो आपको एक फेंट लाइन, पॉजिटिव लाइन दिख जाएगी। फेंट लाइन का मतलब भी पॉजिटिव टेस्ट ही होता है। ये कंफ्यूजन भी अपने दिमाग से निकाल दीजिए कि बहुत ही डार्क लाइन आनी चाहिए, जैसा आपका सी सेक्शन में डार्क लाइन आ रही है वैसी टी में आनी चाहिए, ऐसा ज़रूरी नहीं होता है। अगर आपकी टी सेक्शन में यूरिन ड्रॉप्स डालने के तीन मिनट के अंदर एक हल्की लाइन भी आ गई है तो आप प्रेग्नेंट हैं, आपको वो टेस्ट पॉजिटिव है। तो ऐसा होता है अर्ली स्टेजेस में आप करेंगे तो आप मॉर्निंग का कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन लेंगे तो उसमें तो आपको पॉजिटिव टेस्ट आ जाएगा। अगर आप इसको एक्साइटमेंट में रिपीट करेंगे, अपना दिन के टाइम में आपने फिर से यूरिन का सैंपल लिया और आपने फिर से किया, तो ये बिल्कुल संभव है कि आपका टेस्ट नेगेटिव आ जाए, क्योंकि डाइल्यूटेड आपकी यूरिन होगी। आपने दिन में पानी तो पीते ही हैं लोग, तो आपने दिन में पिया होगा। मॉर्निंग के यूरिन में ये रहता है कि आपने रात भर पानी पिया नहीं है, तो कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन होती है। तो ये एक रीज़न हो सकता है कि आपका पहले पॉजिटिव आ जाए और बाद में नेगेटिव टेस्ट आ जाए। दूसरा कारण ये हो सकता है कि अगर आपने पहले टेस्ट किया तब आप प्रेग्नेंट थी, आपने दूसरी बार कुछ दिन के बाद टेस्ट किया और आपने मॉर्निंग का ही सैंपल लिया फिर से और टेस्ट किया तो आपका नेगेटिव आ रहा है, तो इसका मतलब है कि हो सकता है कि मिस्ड अबॉर्शन का केस हो, यानी कि आप प्रेग्नेंट हुई हो और फिर आपका मिसकैरेज हो गया हो जो कि आपको पता नहीं चला हो, अभी ब्लीडिंग स्टार्ट नहीं हुई हो, तो इस तरीके की प्रेगनेंसी को जनरली केमिकल प्रेगनेंसी बोला जाता है। जबकि एचसीजी के लेवल्स तो आपके ब्लड में डिटेक्ट हो रहे हैं, लेकिन आपकी प्रेगनेंसी ऑलरेडी, आपका प्रेगनेंसी लॉस हो चुका हो, तो ये भी एक कारण हो सकता है जिसकी वजह से पहले आपका पॉजिटिव आया, कुछ दिन बाद आपने टेस्ट किया फिर नेगेटिव आया। तो, तो आपको करना क्या है अगर इस टाइप का केस आपके साथ होता है कि फर्स्ट पॉजिटिव और सेकंड नेगेटिव। अब इसमें आपको क्या करना है, तीन बातें आप कर सकते हैं। पहली चीज़ तो ये कि आप वेट कीजिए कुछ दिन, दो तीन दिन तो कम से कम वेट करिए, एक हफ्ता वेट कर सकते हैं तो एक हफ्ता वेट कीजिए, उसके बाद अपने टेस्ट को रिपीट कीजिए। टेस्ट अगर आपकी एक्चुअल में प्रेगनेंसी होगी तो बिल्कुल पॉजिटिव आ जाएगा इतने दिनों के बाद। डेफिनेटली इवन आप आप मॉर्निंग का सैंपल ना लो, अगर दिन में किसी भी टाइम पे भी टेस्ट करोगे तो इतनी मात्रा आपकी एचसीजी हार्मोन की बढ़ चुकी होगी कि वो पॉजिटिव टेस्ट आपको किट दे देगी। तो पहली चीज़ तो आप ये कर सकते हो कि कुछ दिन वेट करके करो, हो सकता है कि आपने कुछ ज़्यादा ही जल्दी टेस्ट कर लिया हो, इस वजह से इस तरीके का रिजल्ट फ्लक्चुएट कर रहा है। दूसरी चीज़ जो एक और आप ध्यान रखिएगा इसमें कि अगर आपकी फेंट लाइन आती है, यानी कि हल्की लाइन भी आती है अगर टेस्ट वाले सेक्शन में, तो इसका मतलब पॉजिटिव टेस्ट ही होता है, उसका मतलब negative नहीं होता, उसका मतलब भी पॉजिटिव होता है। लेकिन हाँ, आपने तीन मिनट के अंदर देखा होना चाहिए टेस्ट को। ये नहीं कि आपने दस मिनट तक अपनी किट रख दी, पंद्रह मिनट तक रख दी और उसके बाद आपकी एक लाइन आ गई हल्की, तो उसको आप पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मानते हैं, वो पॉजिटिव नहीं होता है। ड्रॉप्स डालने के तीन मिनट के अंदर अंदर अगर हल्की लाइन आ गई तो पॉजिटिव टेस्ट है, तो ये भी थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। दूसरी चीज़ आप क्या कर सकते हैं कि अगर आपको श्योर होना है कि आपकी प्रेगनेंसी है कि नहीं है, एक तो अल्ट्रासाउंड के द्वारा पता चल सकता है। सिक्स टू सेवन वीक्स तक अगर आप अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो अल्ट्रासाउंड में भी ये डिटेक्ट हो जाता है बिल्कुल कि आप प्रेग्नेंट है कि नहीं है, वहाँ पे आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि आपकी प्रेगनेंसी है कि नहीं है। आ, तीसरा एक और टेस्ट जो किया जाता है वो बीटा एचसीजी ब्लड टेस्ट होता है। उसमें जैसे आपकी जो होम टेस्ट किट्स होती हैं उनमें तो आपकी यूरिन में चेक किया जाता है, और जो आपका बीटा एचसीजी का ब्लड टेस्ट होता है उसमें आपका ब्लड का सैंपल लेके उसमें एचसीजी लेवल की मात्रा चेक करी जाती है, तो उसके द्वारा भी ये कंफर्म हो सकता है कि आप प्रेग्नेंट हैं कि नहीं हैं। तो इस तरीके से अगर कोई कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है आपके अंदर कि प्रेगनेंसी है कि नहीं है, तो बिल्कुल ये तीन चीज़ें करके आप इसको क्लियर कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि महिलाओं का पीरियड मिस हो जाता है और वो बार बार प्रेगनेंसी टेस्ट करती हैं और हमेशा negative ही आता है, तो वो सोचती हैं कि हमारे सिम्टम्स भी हैं प्रेगनेंसी के और फिर भी हमारा टेस्ट negative आ रहा है, ऐसा क्यों है? ऐसा देखिए कई कारणों से हो सकता है। कई बार क्या होता है कि आपका पीरियड तो मिस हो गया लेकिन आपकी प्रेगनेंसी नहीं है, किसी और वजह से आपका पीरियड अगर मिस हो गया है। वजह कई सारी होती हैं, जैसे कि इमोशनल स्ट्रेस है, किसी महीने आपको इमोशनल कोई स्ट्रेस रहा है, आप अपसेट हुई हैं तो आपका पीरियड डिले हो सकता है। आपने फिजिकली ज़्यादा एक्सर्शन ले लिया है किसी महीने तो आपका पीरियड डिले हो सकता है। इसके अलावा अगर आपके अंदर कोई हार्मोनल प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है, कोई थायराइड से रिलेटेड प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है या पीसीओडी की प्रॉब्लम है आपके साथ, तो भी आपके साथ इस तरीके के केस हो सकते हैं कि आपका पीरियड काफ़ी डिले हो जाए जबकि आप प्रेग्नेंट ना हो। तो इस तरीके के काफ़ी कारण होते हैं जिनकी वजह से, एक तो अगर आपकी एज 40 के आसपास पहुंच गई है और अब आपका पीरियड नहीं आ रहा है, देर से आ रहा है आपका पीरियड या डिले हो गया है, तो ये भी एक कारण हो सकता है कि हो सकता है कि आपका मेनोपॉज स्टार्ट होने वाला हो, उसके कुछ आ, महीने पहले या साल पहले तक भी ऐसा होने लग जाता है कि महिलाओं के पीरियड डिले होके आ रहे हो। अगर आपकी उम्र अभी कम है, तेरह चौदह साल की या पंद्रह साल की है और उसमें आपका पीरियड नहीं आ रहा है तो उसका एक कारण ये हो सकता है कि शुरू शुरू में जब आपकी प्यूबर्टी होती है तो उसके बाद आपके पीरियड्स एकदम से एक रेगुलर रिदम नहीं पकड़ते हैं, अपने आप ही थोड़ा डिले होके दो महीने में आए या तीन महीने में आए, इस टाइप का हो सकता है। पीरियड्स को आपके रेगुलर होने में बच्चियों में थोड़ा टाइम लगता है, तो वो कोई कंसर्न का विषय वहाँ पे नहीं होता है। हालांकि अगर प्रेगनेंसी के चांसेस है तो हमेशा आपको प्रेगनेंसी टेस्ट ज़रूर एक्सक्लूड कर लेना चाहिए अगर आपके पीरियड्स नहीं आ रहे हैं। तो इस तरीके से कई कारण होते हैं जिनकी वजह से कि पीरियड मिस होने पर भी, प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आने पर भी जो आपका पीरियड है वो नहीं आता है। तो ये कुछ कारण होते हैं। होपफुली आज का ये वीडियो आपको कुछ यूजफुल लगा होगा, काम का लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ वो जो नोटिफिकेशन बेल है ऑल के ऑप्शन के साथ उसको भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले प्रेगनेंसी से रिलेटेड यूजफुल वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएं। मेरे चैनल को सपोर्ट करने का एक और तरीका है, आप ब्लू ज्वाइन बटन प्रेस करके चैनल के मेंबर बन सकते हैं। गोल्ड मेंबरशिप ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, ऐसे fifty nine rupees per month उसका चार्ज होता है, तो आप इस तरीके से भी चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगी अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।